उच्च वोल्टेज बिजली लाइनों की मदद से शेर के अवैध शिकार का प्रारंभिक अनुमान लगाया जा रहा है। मौसम गांव के पास शिकारगाह से कुछ दूरी पर तार के टुकड़े मिले हैं और उसके पास 11 केवी मिला। अनुमान लगाया जा रहा है कि सात से आठ दिन पहले हाई वोल्टेज बिजली आउटेज के साथ एक ही लाइव वायर से जंगली जानवरों का शिकार करने के लिए लाइव वायर नेटिंग फैलाकर शेर का शिकार किया गया होगा। वन विभाग के अधिकारियों द्वारा प्रारंभिक अनुमान लगाया गया है, पर 30 दिसंबर कमरा नंबर 615 में शेर के शिकार और अंगों की तस्करी की घटना सामने आई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार सेल नंबर वन विभाग को सूचना मिली थी कि 615 में नाले के पास मक्खियां उड़ रही हैं। उसी जानकारी के आधार पर कल दोपहर करीब 30 दिसंबर 2021 को मौके पर जांच करने पर पता चला कि कुछ जमीन में दबा हुआ है। उस समय वन विभाग के कर्मचारियों द्वारा दबे हुए स्थान से मिट्टी हटाने के बाद वन अमला हैरान रह गया, क्योंकि शेर वहीं दफनाया पाया गया था। हालांकि मरे हुए शेर को सात आठ दिन पहले जमीन में दबा दिया गया था, जिससे काफी बदबू और कीटाणु पैदा हो गए थे, जिससे वन कर्मियों के लिए परेशानी खड़ी हो गई थी। गहन जांच में पता चला कि मृत शेर के पंजे और सिर नहीं थे। इस समय यह अनुमान लगाया जा रहा है कि वन अधिकारियों ने बाघ के अंगों की तस्करी के इरादे से उसका शिकार किया होगा। मौसम गांव के पास शिकार स्थल से कुछ दूरी पर तार के टुकड़े मिले और उससे 11 केवी की एक हाई वोल्टेज बिजली लाइन काट दी गई। हालांकि वन विभाग के अधिकारियों ने प्रारंभिक अनुमान व्यक्त किया था कि शेर हमेशा क्षेत्र में पाया जाता था। वन विभाग ने भी इसकी सुरक्षा की अपील की थी। हालांकि बाघ के शिकार से वन विभाग में हड़कंप मच गया है और दोषियों को वन विभाग के सामने खोजने में काफी मशक्कत करनी पड़ेगी। वन विभाग के अधिकारी और पशु चिकित्सा अधिकारी मौके पर पहुंच गए हैं और मौका पंचनामा कर रहे हैं और फिलहाल घटना की जानकारी देने से परहेज कर रहे हैं। आलापल्ली से BCN news के लिए स्वप्निल श्रीरामवार की रिपोर्ट।